हेलो भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज के दिन THE HUNDRED MENS का सेकंड मैच होगा, जो कि यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है रात में 11 बजे। ध्यान रखना है, टाइम यहाँ पर गलत लिख दिया है डिजाइनर ने। 11 बजे रात में मैच स्टार्ट होगा और मैच जो है वो खेला जाएगा साउदर्न ब्रेव और यहाँ पर लंदन स्पिरिट के बीच में मुकाबला खेला जाएगा। तो इस मुकाबले की पूरी जानकारी आपको वीडियो में दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले भाइयों, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर से ज्वाइन कर लो, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी के सारी यहीं पर आएंगी। जैसे कि प्लेइंग इलेवन हो गया और फाइनल टीम मेरी जो भी रहेगी वो टेलीग्राम चैनल पे ही आपको मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा comment सेक्शन के अंदर पहले comment में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। बात कर ले यहाँ पर पिच रिपोर्ट की, तो देखो दोनों टीमें वैसे तो तीन मुकाबले हुए लेकिन एक मैच नो रिजल्ट रहा है। दो मैच जो हुए हैं दोनों टीमों के बीच में कंप्लीट हुए हैं, जिसमें से एक जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और एक मैच में चेज हुआ है। मतलब यहाँ पर देखो दोनों टीमें जब भी आपस में खेलते हैं टक्कर का मुकाबला होता है। तीन जो लास्ट मैच इस वेन्यू पर हुए हैं, दो जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, एक मैच चेज हुआ है। और जो तीन मैच यहाँ पर हुए हैं उसमें अगर आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में तेईस विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को पांच विकेट है। सेकंड इनिंग में फास्ट को बारह विकेट, स्पिनर्स को चार विकेट है। तो ओवरऑल अगर आप यहाँ पर देखोगे तो फास्ट बॉलर और को थोड़ी सी ज्यादा हेल्प है as compare to spinners. Average score 140 170 के बीच में यहाँ पर बनता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं टीम की प्लेइंग इलेवन की। तो देखो सदर्न ब्रेव की जो टीम है इनकी तरफ से मोस्ट लाइकली ओपन कर सकते हैं फिन एलन और जेम्स विंस, फिर आएंगे यहाँ से लुइस डुप्लॉय, फिर आएंगे Laurie Evans, Alex Davies, Kieron Pollard, Chris Jordan, Jofra Archer, Tymal Mills, Rehan Ahmed, Akeal Hosein. तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। बाकी स्टैट्स की बात कर लूँ तो फिन एलन जो है इसने हेड टू हेड में दो मैच खेले, उसमें 24 रन 12 का एवरेज है और वेन्यू पर पांच मैच में खेले जिसमें 99 रन 19 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की अगर बात कर लूँ यहाँ पे तो 10 34 2 77 0 है। देखो फिन एलन आपको पता है किस टाइप का प्लेयर है, बहुत ही तगड़ा हिटर है, अगर भाई टिक गया तो वन साइडेड गेम करने वाला प्लेयर है। James Vince head to head में रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, तीन मैच 25 रन है, लेकिन इस वेन्यू पर काफी ज्यादा मैच खेला है, 106 मैच 3130 रन 34 का एवरेज। रिसेंट फॉर्म 32 21 14 23 41 है। लुइस डुप्लॉय है, हेड टू हेड में तीन मैच में 56 28 का एवरेज है। वेन्यू पर अगर आप देखोगे पांच मैच में चौरानवे रन और 18 का एवरेज जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म 6 6 28 73 6 है। लोरी इवांस बहुत तगड़ा हिटर है, ध्यान रखना पहली बैटिंग पर बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा। इसके नाम अगर आप देखोगे यहाँ पे तो हेड टू हेड में पांच मैच एक सौ तैंतालीस सैंतालीस का एवरेज है। वेन्यू पर ग्यारह मैच में तीन सौ चौबीस रन चौवन का एवरेज। रिसेंट फॉर्म दस तेरह इक्कीस आठ चार है। एलेक्स डाविस ये भी बहुत अच्छा प्लेयर है, बस देखने वाली बात ये रहेगी कि इसका बैटिंग ऑर्डर कहां पर रहता है, ये चीज आप ध्यान में रखना।
बात करें यहाँ पर इसके रिकॉर्ड की तो हेड टू हेड में इसके नाम अगर आप देखोगे दो मैच में छियासी रन तैयलीस का एवरेज है और बात करूं वेन्यू पर तो आठ मैच में दो सौ तीन चालीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की अगर मैं यहाँ पर बात कर लूं तो देखो तैयलीस है, जीरो है, चौदह है, दो है और इकतीस है। फिर आएंगे यहाँ से कायरन पोलार्ड। कायरन पोलार्ड के नाम अगर आप देखोगे तो द हंड्रेड के अंदर छह मैच में एक सौ तेरह जीरो विकेट है, वेन्यू पर पांच मैच में एक सौ सात चार विकेट है। रिसेंट फॉर्म तीन पांच जीरो विकेट चार दो विकेट चार जीरो विकेट तैंतीस एक विकेट है। तो अभी के लिए देखो मैं फिन एलन और जेम्स विंस को बिल्कुल ड्रॉप नहीं करूंगा। लॉरी इवांस भी मेरे हिसाब से बहुत क्रूशियल प्लेयर रहेंगे। पोलार्ड का बॉलिंग करवाना कंफर्म नहीं और बैटिंग नीचे करेगा, इसलिए मैं अभी के लिए ड्रॉप कर रहा हूं। क्रिस जॉर्डन भाई विकेट टेकर बॉलर है, हेड टू हेड में दो मैच में दो विकेट है, वेन्यू पर तेईस मैच में इक्कीस विकेट है और दो सौ दस रन भी है। रिसेंट फॉर्म एक wicket तीन wicket zero wicket zero wicket है। क्रिस जॉर्डन ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है, क्योंकि डेथ के अंदर पक्का आपको बॉलिंग देने वाला है। फिर आएंगे यहाँ से जोफ्रा आर्चर, इनकी अगर बात करूं यहाँ पे तो टी ट्वेंटी करियर में एक सौ पैंतालीस में एक सौ बयासी विकेट है, वेन्यू पर पांच में दस विकेट है। रिसेंट फॉर्म एक विकेट एक विकेट तीन विकेट जीरो विकेट एक विकेट है। तयामल मिल्स हेड टू हेड में दो मैच में एक विकेट, वेन्यू पर पंद्रह मैच में पंद्रह विकेट। रिसेंट फॉर्म चार विकेट एक विकेट एक विकेट दो विकेट एक विकेट है। Ryan Ahmed head to head में दो मैच में जीरो विकेट, वेन्यू पर सात मैच में सात विकेट। रिसेंट फॉर्म की बात करें यहाँ पे तो एक विकेट है, एक विकेट है, जीरो विकेट है और एक विकेट है। फिर यहाँ पर आएंगे अकील हुसैन एक सौ तिरसठ में एक सौ सैंतालीस wicket, recent form zero wicket zero wicket zero wicket एक विकेट एक विकेट है। तो यहाँ से देखो अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है ना तो ये जो तीन बॉलर आपको दिख रहे हैं क्रिस जॉर्डन, जोफ्रा आर्चर और तयामल मिल्स, ये तीन आप बिल्कुल भी मिस मत करना। इसके अलावा स्पिनर्स को मैं ज्यादा तब रखूंगा जब इनकी टीम बाद, बाद में बॉलिंग करेगी ना, तब स्पिनर्स ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहेंगे। बाकी देखो बेंच पर इनके बहुत सारे प्लेयर हैं, सब प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पर दिए हैं। Craig Overton head to head में डिड नॉट बैट, वेन्यू पर आठ मैच में उन्नीस रन ग्यारह का एवरेज है, खेलेगा तो पावर प्ले में ज्यादातर बॉलिंग करवाता है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। नेक्स्ट जो प्लेयर है उसकी अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो यहाँ पर है डैनी ब्रिक्स, हेड टू हेड में एक मैच में उनतीस जीरो विकेट, वेन्यू पर इक्यावन मैच में छिहत्तर विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात करूं एक विकेट दो विकेट तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट है। डैनी ब्रिक्स भी एक विकेट टेकर स्पिनर है, ये चीज आप ध्यान में रखना। फिर आएंगे यहाँ से डैनियल ह्यूज, ये भी ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है, इनके नाम अगर आप देखोगे तो टी ट्वेंटी में एक सौ उन्नीस मैच में उनतीस सौ पच्चीस रन, वेन्यू पर एक मैच में चौदह रन, रिसेंट फॉर्म जीरो सोलह इक्यासी तेरह छियानवे है। जॉर्ज गार्टन हेड टू हेड में एक मैच में छह रन दो विकेट, वेन्यू पर बारह मैच में निन्यानवे चार विकेट है। यहाँ से जेम्स कूल्स टी ट्वेंटी के अंदर पच्चीस मैच में चार सौ सैंतीस अठारह विकेट है, वेन्यू पर दो मैच में अट्ठावन एक विकेट है। और बात करें यहाँ पे रिसेंट फॉर्म चौदह चार विकेट जीरो विकेट छब्बीस जीरो विकेट दो विकेट है। जॉय वेदरली एक मैच में डिड नॉट बैट है, वेन्यू पर अड़तीस मैच में आठ सौ उन्नीस है। बाकी ये बेंच के प्लेयर है तो इनमें से कोई खेलता है ना तो स्टेट्स मैंने बता दिया आपको। स्टार्टिंग ओवर इनकी तरफ से डालने चाहिए जोफ्रा आर्चर, अकील हुसैन, त्यामल मिल्स और डेथ में आने चाहिए जोफ्रा आर्चर, त्यामल मिल्स और क्रिस जॉर्डन यहाँ पर डेथ के अंदर बॉलिंग करवाने चाहिए। अब बात करते हैं दूसरे टीम यानी कि लंदन स्पिरिट की टीम की, तो इनकी टीम की तरफ से ओपन कर सकते हैं एडम रॉसिंगटन, डेनियल यहाँ पर Bell Drummond, Michael Pepper, Shimron Hetmyer, Ravi Bopara, Andre Russell, Matthew Critchley, Liam Dawson, Nathan Ellis, Dan Worrall और रिचर्ड ग्लेसन। तो ये इनकी टीम का मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। स्टैट्स की बात करूं तो एडम रोसिंगटन जो है भाई देखो hit and miss type player है, काफी ज्यादा हैवी वेट प्लेयर है ये। हेड टू हेड में तीन मैच में तिरपन रन छब्बीस का एवरेज है, वेन्यू पर पांच में इक्कीस रन चार का एवरेज है और रिसेंट फॉर्म की बात करूं इकतालीस छत्तीस दो अठहत्तर जीरो है। फॉर्म जरूर बढ़िया है लेकिन थोड़ा सा रिस्की प्लेयर मेरे हिसाब से ये रहने वाला है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। डेनियल बेल ड्रमंड है, दो मैच में पचपन है, वेन्यू पर बारह मैच में दो सौ चौरानवे, रिसेंट फॉर्म जीरो एक दो सत्ताईस अट्ठावन है। फिर आएंगे ऐसे Michael Pepper, head to head में एक मैच में तेरह, वेन्यू पर पांच मैच में सत्तावन, रिसेंट फॉर्म एक चौंतीस एक सौ बीस सत्ताईस बीस है। फिर आएंगे ऐसे सिमरन हेटमायर, इनकी बात करूं यहाँ पे तो दो सौ चौदह टी ट्वेंटी में चार हजार सैंतीस रन छब्बीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की बात कर लें यहाँ पे तो नौ बैटिंग है, तेरह है, छब्बीस है, चार है और अठारह नोट आउट है। रवि बोपारा हेड टू हेड में दो मैच में आठ रन, वेन्यू पर सत्रह मैच में चार सौ आठ विकेट है और इनके बाद में यहाँ पर रिसेंट फॉर्म देखोगे अगर आप तो तीन इकसठ एक विकेट, छह उन्नीस एक विकेट, छत्तीस एक विकेट है। आंद्रे रसल बहुत इंपॉर्टेंट है हेड टू हेड और वेन्यू पर एक मैच में चौसठ रन एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म चौदह जीरो विकेट, बीस जीरो विकेट, दस एक विकेट, पैंतीस एक विकेट है। तो देखो यहां से इंपॉर्टेंट कौन है, देखो रसल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखो यहां से एडम रोसिंगटन या फिर डैनियल बेन ड्रमंड में से मैं किसी एक प्लेयर को यहाँ पर ट्राई करने वाला हूं। नेक्स्ट जो प्लेयर है मैथ्यू क्रिचली है, हेड टू हेड में तीन मैच में बत्तीस एक विकेट है, वेन्यू पर तीन मैच में अठारह पांच विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात करूंगा इकतीस जीरो विकेट, तेरह एक विकेट, सात दो विकेट, चार जीरो विकेट है। लियाम डॉसन की बात करूं हेड टू हेड में दो मैच में दो विकेट है, वेन्यू पर चौहत्तर मैच में इकहत्तर विकेट, रिसेंट फॉर्म एक विकेट, पंद्रह जीरो विकेट, उन्नीस zero wicket, zero zero wicket है। ये नीचे आके बैटिंग भी देता है, साथ के साथ बॉलिंग भी करेगा। नेथन एलिस पहली पहली बॉलिंग पे यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके लिए रहेगा। हेड टू हेड में दो मैच में जीरो विकेट है और बात करें यहाँ पर वेन्यू पर तो सोलह मैच में उन्नीस विकेट इसके नाम है और रिसेंट फॉर्म एक विकेट, उनतालीस जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट है। डैनियल वोराल पावर प्ले में ज्यादातर बॉलिंग करवाता है, हेड टू हेड में एक मैच में एक विकेट, वेन्यू पर तीन मैच में एक विकेट है। रिसेंट फॉर्म एक wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket है। Richard Gleeson head to head और वेन्यू पर एक मैच में जीरो विकेट है। रिसेंट फॉर्म की बात करूं मैं यहाँ पे तो देखो एक विकेट है, जीरो विकेट है, दो विकेट है, दो विकेट है, फॉर्म इसका बढ़िया है। तो यहाँ से देखो नेथन एलिस और रिचर्ड ग्लीसन दोनों मेन बॉलर है। इसके अलावा लियाम डाउसन एक ऑलराउंडर का काम आपको करते नजर आएगा। बाकी बेंच में जो प्लेयर है इसमें से डेन लॉरेंस नहीं खेलेगा, कंफर्म है। ओली पोप भी यहाँ पर नहीं खेलेगा, ये दो तो अनअवेलेबल है। इसके अलावा क्रोली का भी मेरे को थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है क्योंकि ये भी अभी टेस्ट मैच खेल रहा था तो शायद ना खेले। बाकी हेड टू हेड में इसके नाम दो मैच में तेरह, वेन्यू पर पांच में एक सौ पिचासी रन है। और यहाँ से इसके अलावा ओली स्टोन है, तिरानवे मैच में संतानवे wicket. Ryan Higgins head to head में एक मैच में जीरो विकेट, वेन्यू पर आठ मैच में एक सौ छत्तीस छह विकेट है। Jimmy Neesham head to head match में दो मैच में तीन विकेट, वेन्यू पर तीन मैच में एक विकेट है। और इसके अलावा बात करूं तो एक और प्लेयर है मैथ्यू टेलर, ये भी आपको दिख जाएगा बेंच के ऊपर। अब देखो इनकी तरफ से स्टार्टिंग ओवर डाल सकते हैं Richard Gleeson, Daniel Worrall. Death में आ सकते हैं रसल, नेथन एलिस और ग्लीसन यहाँ पर आपको डेथ के अंदर दिख सकते हैं। अब देखो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ। उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन के अंदर पहले comment में टेलीग्राम चैनल का लिंक टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। फिलहाल के लिए जो डेमो टीम है मेरी, उसके अंदर मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है फिन एलन को, बैटिंग सेक्शन से रखा है जेम्स विंस, लॉरी इवांस, यहाँ पर डी बेल ड्रमंड को मैंने यहाँ पर रखा है। इसके अलावा मैंने रसल को रखा है, जॉर्डन को रखा है, Liam Dawson, Jofra Archer, Akeal Hosein, Tymal Mills, Nathan Ellis. मतलब ये मेरी टीम तब की ज्यादा है जब जेम्स विंस वाली टीम यानी कि सदर्न ब्रेव की टीम जब पहले बॉलिंग करेगी तब। Captain Russell, vice captain Jordan. बाकी फाइनल टीम मिलेगी टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।